Filmy Chachi की Chat.
हेलो जी, हेलो ये डर्टी नॉटी फेलोज। देखो आज मैं जिस लल्ली को आपके लिए लेके आई हूँ, जिसके बारे में खबर लाई हूँ, ये लल्ली जो है ये साउथ की लल्ली है। और आज कल तो जिस तरह से साउथ के लोग बॉलीवुड वालों को ठेंगा और अंगूठा सब कुछ दिखा रहे हैं, ऐसे तो अगर बात करें फिल्मी हीरोइनों की तो वैसे ही साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की जो लल्लियाँ हैं वो बॉलीवुड की लल्लियों को ठेंगा दिखाई जा रही हैं। अब बातें जो है बड़ी कॉमन कॉमन सी होने लगी है। अब चाहे बात नॉर्थ इंडिया की हो, चाहे साउथ इंडिया की हो, चाहे बॉलीवुड की हो या साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की हो, बात तो सिर्फ अब ये होती है कि एक्ट्रेस कौन है और फिल्म कौन है। अब इस बात से किसी को कोई फ़र्क ही नहीं पैंदा है कि भैया ये फिल्म जो है वो बॉलीवुड की है या फिर ये साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की है। भाई बात ऐसी है कि अब कोई दीपिका, आलिया भट्ट वगैरह के बारे में बात तो करता नहीं है, दोनों की तो शादी होगी। बॉलीवुड में तो आजकल शादी का फैशन ही चल रहा है। लेकिन अब बात ऐसी है जब बॉलीवुड वाले गायब होंगे तो उनकी जगह कोई तो लेगा, और ये जगह ले रही है साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की लल्लियाँ, जैसे कि रश्मिका मंदाना, जैसे कि अनुष्का शेट्टी, जैसे कि सामंथा और जैसे कि ये लल्ली Pooja Hegde. जब इस लल्ली के बारे में बहुत सारी खबरें अचानक से मीडिया में आने लगी तो मैं थोड़ी हैरान कि इस लल्ली को तो कभी देखा ही नहीं। फिर इसके बारे में जरा पता वता किया तो पता चला इसका नाम तो Pooja Hegde है और ये पहली बार बॉलीवुड में आई थी ऋतिक रोशन के साथ फिल्म मोहनजोदड़ो में। अब देखो किसी ने तो उस टाइम इसे नोटिस तो किया नहीं, फिल्म तो चली नहीं, तो तब तो इसके ऊपर ठप्पा यही लग गया कि भाई ये तो बॉलीवुड में चलने वाला करैक्टर है नहीं। पर लेकिन अब जैसे जैसे बॉलीवुड को टक्कर दे रहा है साउथ इंडिया का सिनेमा, तो यही कह सकते हैं कि यहाँ की लल्लियाँ भी बॉलीवुड की लल्लियों को कड़ी टक्कर दे रही हैं। अब इसके बारे में बात करें तो और इससे ज़्यादा और क्या कह सकते हैं कि अभी जब Karan Johar की बर्थडे की पार्टी हुई तो वहाँ पर बॉलीवुड के साथ साथ साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की लल्लियाँ भी पहुँची हुई थी। अब करण की पार्टी तो तुम समझ ही सकते हो कि किस तरह की वहाँ पर चटकारेदार पार्टी होती है, सब पहुँचते हैं तो ये भी पहुँची। अब जो ड्रेस पहन के गई वो ड्रेस तो एक्चुअली ऐसी थी कि उस ड्रेस से तो मैं अपने किचन का झाड़न भी बड़ा बनाऊंगी, इतनी जरा सी ड्रेस पहन के गई। अब वो ड्रेस पहन के गई है तो बार बार ऊपर चढ़े जाए ऊपर चढ़े जाए, लल्ली परेशान हुए जाए हुए जाए। अब परेशान होती जा रही थी तो बस फिर क्या था, इसने जैसे तैसे मामले को सुलझाया। लेकिन फिर उसके बाद वो वीडियो जब सोशल मीडिया पे आई तो क्या जम के troll हुई। कोई कह रहा है इतने छोटे कपड़े पहनने की जरूरत क्या है, कोई कह रहा है कि कपड़े अनकंफर्टेबल हो तो कोई बात नहीं, पर जी पहनने ज़रूरी हैं। अब देखो ये ललियाँ जिसे कहती हैं कि अगर बॉलीवुड को टक्कर देंगी तो उनके जैसी तो कोई ना कोई हरकत तो करेंगी ही। वैसे आजकल इसका बड़ा नाम भी फैल रहा है क्योंकि Pooja Hegde ने अभी जिसे कहते हैं ना रिसेंटली एक अपनी फ़ोटो डाली सोशल मीडिया में और उसमें ये सलमान खान का ब्रेसलेट जो है वो फ्लॉन्ट करती हुई दिखाई दी। अब वो इसलिए इसने डाला क्योंकि कभी ईद कभी दिवाली ये फिल्म जो है ये सलमान खान की जो है ये आने वाली है, इसमें ये भी काम करेगी Pooja Hegde. लेकिन बात करें तो देखो सलमान खान कितना फैमिली मैन है। अब ये देखो जो फिल्म आएगी इसकी कभी ईद कभी दिवाली, इसमें इसने पूरी हम साथ आठ है जैसी कास्टिंग करा रखी है। अब देखो अगर इसकी बात करें तो इस फिल्म की कास्टिंग में जिन लोगों का नाम अभी सामने आ रहा है उनमें Pooja Hegde तो तुमको पता चल ही गया। इसके अलावा इस, इसका जो बहनोई है आयुष शर्मा वो भी काम कर रहा है। फिर इसका एक जो फिर इसके फ्रेंड का एक बेटा जो है ज़हीर इकबाल वो भी इसी फिल्म में है। फिर कह रहे हैं कि इसमें इस फिल्म के ज़रिए शहनाज गिल भी डेब्यू करने वाली है। तो अब देखो सलमान खान कितनी फैमिली वाला बंदा है, फिल्में भी फैमिली वाला ही बनाता है और जिसे कहते हैं कि कास्ट भी वैसी ही रखता है, पूरी फैमिली पिक्चर बनाता है। अब इसी वजह से जो है Pooja Hegde ने कहा फैमिली में मैं भी शामिल हो जाऊं, तो इसने सलमान खान का ब्रेसलेट इस तरह से दिखाया, फ्लॉन्ट करा और लोगों के दिल में जगह बनाने की कोशिश की है। क्या लगता है तुमको जगह बना पाएगी ये यहाँ पे बॉलीवुड में या फिर साउथ में ही वापस लौट जाएगी? मुझे comment में बताना। अभी तो मैं चलती हूँ, फिर मिलेंगे हैं। Okay bye. <laughs>